गुड मॉर्णिंग आइस मैं साइल क्रिकेट लॉंडी पर आ गया हूँ आपको फिर से एक बार 2023 वर्ड कप के अपडेट देने जी हाँ वर्ड कप 2023 में भारत का शांदार पदरशन जारी है पहले सेमी फाइनल में भारत ने न्यूजिलेंड को सतान बेरनों से हरा कर लिया है फाइनल में प्रवेश जी हाँ दिवाली के शुब मौके पर भारत ने एक बड़ा तौफा दिया है टीम इंडिया ने देशवाशियों को फाइनल में प्रवेश कर गया है भारत जबरदस्त तरह से भारत ने कलका खेल खेला ताजित कर पहले बल्ले बाजी करते हुए भार कि वो रिटार्ड हुए थे बीच में इसके बाद आया किंग कोली जी हां किंग कोली कोली का तुफान आया कोली ने 117 रन मनाए पचासवा शतक पूरा किया अपना सचीन तंदुलकर को पीछे छोड़ा सचीन तंदुलकर के 49 शतको का रिकॉर्ट कोली ने तोड़ा और पू 25 रन मनाए अंत में राहुल ने 49 रन की 33 तर्रार पारिकेली और भारत ने 397 रनों का विशाल स्कोर बनाया जवाब में न्यूजिलेंड की शुरुवात अच्छी रही 30 रन जोड़े कॉनवे और रचिन लेकिन इसके बाद आया मुहमद शमी का तूफान जी हां शमी ने आत 180 रन की पार्टनर्शिप करी केल विलियमस ने जहां 360 रन मना है मिशल ने 134 रनों की शानदार पारी के लिए जिसमें नौ छखके शा मिल दें लेकिन मुहमद शमी जी हां भारत का लाल भारत का हीरो वर्ड कप का हीरो मुहमद शमी जिसने सेमी फाइनल को शमी फाइनल बना विकेट हर मैच में चार विकेट शमी निस्ते नाबूत कर दिया है और फाइनल में भी भारत जीतने वाला है जैसे मैंने प्रिडिक किया था कल कि भारत न्यूजिलेंड को हराएगा 2019 के सेमी फाइनल का बतला लेगा भारत ने वो हिसाब बराबर किया तो गाइस आज होगा द आस्टेलिया जो जबरदस फॉर्म में लगतर साथ में जीत के आ रही है वही साथ अफ्रिका एक दो मैशारा विश में लेकिन अच्छी फॉर्म में है आस्टेलिया डेविट विनर मिशन मार्श ताबर तूर शुरुवार देनी की कोशिश करेंगे इस मित लबशाने जो सम तो मश्किल होगी अफ्रीका के लिए डिको के चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बीज मैटन मकराम रासी वंडर डुसेन क्लासेन मिलर इनको रन बनाने होंगे अगर आस्टेलिया को मात देना है तो जबरदस मकाबला ये होगा आज वर्ड कप में प्रिडिक्शन मेरी कह रही कि आस्टेलिया ये मुकाबला जितने वाला है आज का और दरशकों जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें मैं आपको बताऊंगा क्या होगा आज के मुकाबले में इस पे नज़र थैंक यू सो मच नमस्कार धन्यवाद